हेलो फ्रेंड्स वेलकम डू एंजल मैथ कॉंपूटिशन फ्रेंड्स आज की वीडियो स्टार्ट करेंगे रहुल तेवितिया सर की बुक कंप्लीट मैथेमेटिक्स और इस बुक के कोशनों का सुलुशन आपके लिए बहुत ही जवर्दस्त और बहुत ही आसान बना कर आपक आपको शिखाय जाएंगे कोई भी कोशन में आपको दिकत नहीं होगी और जवर्दस्त सोलुशन चलेगा और इस बुक को हम रोकेंगे नहीं कंप्लीट कराकर ही सांस लेंगे भले चाहे दीरे दीरे चले वीडियो लेकिन आपके सामने ये कंप्लीट होगी और बैस तरीके से सीखें आप इक्वल टी इक्वल कॉंसेट का यूज करके चलिए देख लेता हैं कोशन नमबर ग्यारा पच्चिस अजार रुपे की रासी तीन वर्स बाद बारा परसेंट की दर से चक्रवद्धी ब्याज बताना है इस पर हमें जबकी वार्सिक ब्याज चक्रवद्धी लेगे तो देखो मोल्दन रासी हमारी पच्चिस अजार है तीन वर्स में बारा परसेंट की दर से तो देखें यहां पर हम रेशो मेतर से यानि दर परसेंट से हम कॉश्चन को आसान बनाएंगे बारा परसेंट बटे में सो लिखकर इसको छोटा करें चाल के बारा चाल से 25 इधर हम क्या करेंगे मूल्दन और इधर एमाउंट लिखेंगे मूल्दन 25 और 25 में 3 जोड़ेंगे 28 के लिए अब समय जैसे कि आपको मालूम है समय तीन बस है तो इसका घन करेंगे और इधर इसका भी घन करेंगे 25 का घन होता है पंदरा छेहसो पच्चिस और अठाइस का गन होता है इकिस नो सो बावन इकिस नो सो बावन देखे ये घन की नोलिज याद रहनी चाहिए आपको अब देखो अगर हम मूल दन और अमाउंट का अंतर करते हैं तो ये आज़ता है हमारा C.I. रेशो में 12 में से 5 गटाइंगे 7 यहां रहे जाएंगे 4 में से 2 गटाइंगे 2 और 9 में से 6 गटाइंगे 3 और 21 में से 15 गटाइंगे 6 ये हमारा C.I.A के रेशो में अब देखे जैसे कि आप जानते हैं इक्वल टु इक्वल से कुर्षन सोल होता है इधर हमारा मूल्दन रेशों में दिया है 15,625 और यही वेल्यू दी गई है हमें यहाँ पर मूल्दन के रुख में 25,000 के लिए अब आप देखिए बिल्गुल इसको इजी, सरल और आसान तरीके से इसको आम हल करेंगे जैसे कि मैंने इसको काटा 25 से मैंने इसको काटा और 25 से यह मैंने एक हजार बार काटा अब 25 से 625 को 25 बार और यह 40 बार 5, 48, 45, 25 किलियर है अब आप धियान से देखें अब हम इसको equal to equal format में लिखेंगे देखो ध्यान से पाँच बटे में 8 लिखकर इसको equal to equal format में ले लेते हैं पाँच बटे 8 इसके बराबर हमारा यह आ जाता है एक ratio की value इसके बराबर है अब cutting करेंगे यहाँपर हमें क्या आ जाएगा CI, CI आ जाएगा हमारा देखो पाँच इकम पाँच पाँच दुनी दस clear तीन पाँच चंग तीस देखो पाँच कम पाँच एक पाँच दुनी दस तीन पाँच चंग तीस दो पाँच पंच पच्चिस और पाँच चुग बीस clear है अब 8 से गुणा करेंगे question का answer आ जाएगा CI आ जाएगा हमारा 8 चंग तीस हासिल तीन 8 पंच चालिस तीन तीतालिस चार 8 चंग तालिस और चार बावन हासिल लगे 5 बारा ठीक शानमे और 5 एक सो एक लेजे question का answer आ गया बस इसमें थोड़ा मेहनत है इस question के अंदर और वो मैंने आपके सामने कर दिया है तो यह हमारी question का answer बनता है option A is right यह हो गया C I अब देखो question number 2 देखेंगे जब व्याज वारसिक होता है जब व्याज वारसिक होता है तो 10% परती वर्ष की दरसे चार वर्ष में कोई निश्चित रासी इतने रुपे 29,280 रुपे हो जाती है तो यह मिस दन बन गया उसी रासी पर उसी व्याज दरसे उतने ही समय का सादान व्याज पोछा है तो अब आप चरह ध्यान से देखो कुछ point बता रहा हूं मैं हर वीडियो में जब तक component एस खतम नहीं होगा आपको मालूम होता रहेगा जैसे जब भी समय चार वर्स आजाए और 10% दस हो तो श्याई की दर होगी 46.41% अगर समय आपका 3 वर्स आजाए दर होगी 10% तो श्याई की दर बनेगी आपका 33.1% यह direct knowledge होनी चीए यह आपको इससे क्या होता है speed fast हो जाती है जल्ली और आसान पढ़ता है calculation करने में और जब समय दो वर्स आजाए दर यही हो 10% तो श्याई की दर बनेगी 21% यह इस तरह यह man है कहीं न कहीं किसी question में आता रहता है इसलिए मैंने यह आपको direct बताया है इसको आप याद रखना चाहिए चलिए आप देख लेते हैं मैंने note करा दिया आपको यह अब करते हैं question को start देखे जब आरसी के 22% लगनी है 10% की दर से तो 4 वर्स की 22% बनेगी 46.41% यह 22% है लेकिन यहाँ पर दिया गया दन है 29,280 amount यहनिके मिश दन और मैंने बताया था amount बराबर amount करेंगे तो मुल्ण आजाएगा और मुल्ण पर हमें साधन ब्याज निकालना है तो दीखें amount हमारा कितना है 29,280 29,280 हमारा amount है और यह हमारा चक्रवच्दी ब्याज है अब जैसे ही मैंने बताया था कि किसी भी दन में जो दन 100% होता है कोई भी दन अपने आप में 100% होता है उस 100% में अगर हम ब्याज जोड़े तो वह मिश दन बन जाता है तो 100 में इसको जोड़ देंगे 140.40 अब यह हमारा मिश दन बन गया amount यानिके और जैसे amount से amount कटेंगे तो मूलदन आ जाता है लेकिन यहाँ पर मूलदन नहीं पूछा है हमसे पूछा है उतने ही समय का उसी दर से साधान ब्याज उसी दन पर साधान ब्याज निकालना तो देखे साधान ब्याज यहाँ पर रखेंगे क्योंकि इदर मूलदन आएगा मूल दन पर साधान ब्याज निकालना एक साल की 10% चार साल की 40% हो जाएगी और इधर हमारा साधान ब्याज आ जाएगा देखे हो गया न equal to equal तो आपके सामने equal to equal बन गया और आप इसको हल करते हैं देखें percent से मैंने percent अटाया और आपके सामने साधान ब्याज निकाल लिया option B is right answer यह हाँ तो जबद सोलिशन के साथ आपको एक-एक question best तरीके से मिलेगा question number 13 देखे question number 13 बहुती आसान और simple तरीके से इसका format आपको बताया जाएगा और इसको easy तरीके से कराएगे किसी राशी पार्चेकरवत दिव्याज की 23% वार्षिक दर से दो वर्ष में प्राप्त मिश्दन इतना हो जाता है यह मिश्दन है हमारा तो मुल्दन राशी बताएगे आप देखे आप जानते हैं कि मिश्दन बराबर हम मिश्दन करेंगे equal to equal concept लगाएगे मिश्दन बराबर मिश्दन तो हमारा मिश्दन है यह 9774 क्लियर अब इधर भी हमें अपना मिश्दन रखना है मूल्दन पर ब्याजदर कितनी है 23% वार्षिक है सो में जोड़ कर लिखेंगे मिश्दन बन जाएगा 123 बटे में 100 क्लियर कितना समय है दो वर्ष पावर चड़ा देंगे अब इसको हल करेंगे देखें यहाँ बर हमें 123 का वर्षिक करना सिखाएंगे आपको तीन अंगों की संग्या का वर्षिक 130 का वर्षिक कैसे होता है 100 से कितना जाद है यह तेश का वर्षक करेंगे biit 529 पीछe से दो आव्षिक छोड़ाइंगे वर्ष वाली संग्या का यहाँ आई आसे तो इसका वर्ष 529 पाँचाशिल लगेगा के लिए यह पाँचाशिल अब्ड्विक पूरी संग्या एकšो तेश है 23,40 में जो एक्ष्ता था एक्सौ तेज में एक्सौ चालिस और पांच एक्सो एक्यावन यह हो गया इसका वर्ग अब हम लिखेंगे इसका वर्ग तो मैंने लिख दिया यह और बटे में 100 का वर्ग हो गया 10,000 बराबर 90,704 अब देखे 15.90 है यानिके 6 बार पूरा-पूरा कट रही है यह संक्या 6 में ब्रज गुणा करेंगे 10,000 की यह आगिया 60,000 60,000 रुपे हमारे कुश्चन का आंसर बनेगा मुलन रासी हो गया हमारी 60,000 रुपे यह हो गया हमारी कुश्चन का आंसर 60,000 रुपे देखो ऐसे इसी कुश्चन हमारे लिए बहुत सिंपल होते हैं लेकिन कुछ कुश्चन ऐसे भी आते हैं जो टफ होते हैं उनकी जो कैल्कुलेशन है वा काफी लेंटी हो जाती है तो ऐसे कुश्चन अगर आप चाहे अगर कोई एकाद आजाए तो छोड़ने में फाइदा है क्योंकि उस पर आपका ज्यादा टाइम लगेगा कुश्चन में टाइम को देखना है उसका एकोडिंग अजने कुश्चनों से आप अपना टाइम रिकवर कर सकते हैं वरना लेंटी कुश्चन अगर आ जाता है तो उसको छोड़ देना आपके लिए पैस्ट है चलिए देखते हैं कुश्चन नमबर आता है चोदा एक बैंक में एक लाग रुपे की राशी 7 परसेंट वार्शिक चकरुदिव्याज इदर से 5 वर्स के लिए उदाल लिए देखें यहाँ पर समय 5 वर्स दे बिए गया देखें एक कुश्चन को टफ बना दिया गया कैसे क्योंकि इसमें कैल्कूलेश्ण पर जाट आपको रोकेगा आपको रोकने की कोशिश करेगा एक्जामनर कुछ ऐसे question रख देता है क्योंकि यहाँ अपर समय पांच वर्स है अगर समय एक साल, दो साल, तिन साल होता तो बहुत ही आसानी से हो जाता बट समय पांच वर्स है तो यहाँ पर examiner आपको रोकने की कोशिश कर रहा है देखें कैसे जहां ब्याज की करना वार्षिक चकरवद्धी ब्याज की जाएगा आप देखो कैसे तो हमें CI निकालना है CI कैसे निकाल लेंगे मिश दन में से हम क्या करेंगे मूल दन अगर गटा दे तो चकरवद्धी ब्याज आ जाएगा तो मिश्दन बनाएंगे हम यहाँ पर मिश्दन मुल दन रासी कितनी है एक लाग रुपे एक लाग रुपे पर साथ परसेंड की दर से एक सो साथ बटे में सो पांच बाल लिखा जाएगा देखे यह है वो आपको रोखने का काम करता है यह वाला कोश्चन तो इसे कोश्चन पर आप अपना टाइम ने खरच करें इसी में बुद्धी मानी है आपकी देखो पांच बाल लिखेंगे फिर इसकी कैल्गुलेशन करेंगे तो हो नहीं पाएगी कैल्गुलेशन कैल्गुलेटर की ज़ुरत पड़ेगी और माइनस एक लाग रुपे क्लियर गटा दिया है मैंने मुल्दन गटा दिया मिजदन में से तो चकरद्धी प्या जाएगा अब आप देख लेजिए इसकी कैल्गुलेशन दो तीन चार पांच क्या बनता है यह एक सो साथ कि गाज पांच बटे में पांच जीरो माइनस एक लाग अब देखे अगर हम इसको अल करने लगे तो हमारा टाइम लग जाएगा जादा हमारा टाइम लग जाएगा तो इसको हल कर लेना हमारी कुश्चन का आंसर आ जाएगा और यह भी डेशिमल की बाद तक आएगा इसमें पूर्ण तक लिखा है इसने 40,255 लेकिन यह भी पूरा पूरा नहीं हलो रहा है दस्मलो के बाद के संग्या छोड़ने के बाद पूर्णां संग्या लिखी है 40,255 तो इसे कुश्चन को जादा आप माइडली मत लेजेगा कुश्चन अमबर 15 देखी कुश्चन अमबर 15 स्वल्शन आसान किया जाएगा बिलकुल आईजी कोई राशी 10% वार्शीक दर से 4 वर सुमें 39,282 हो जाती है यह मिश्दन है तो मिश्दन बरावर मिश्दन करेंगे चलिए कर लेते हैं पहले मिश्दन बरावर मिश्दन 39,282 हो जाती है और हमारा 10% की दर से 4 वर स की चकरवदी व्याज बनेगी 40.41 यह चकरवदी व्याज और जब इसको मिश्दन में बनाएंगे तो 140.41 परसेंट बन जाएगा यह तो यह हो गया हमारा मिश्दन बरावर मिश्दन आगे बढ़ेंगे जैसे हम इसको गाटेंगे इदर मूल दन रासी आएगी अब गहरा है कि उसी रासी को दूगना करने पर जो मूल दन रासी आएगी इसे दूगना करने पर समान ब्याज दर से समान ब्याज दर 10% की दर से पांच साल, दस पंजे पचास, परसेंट का साधान ब्याज कितना होगा, देखें, इकवल टो इकवल फोर्मेट में बन गया, अब इसको हम हल करेंगे, देखें, दो अंख हटागर दसम लोगे, दो जीरो नीच लगी, परसेंट से मैंने परसेंट हटाया, अब देखो, छोदा दुनी थाईज दुआ बार कट गया, इससे ये पूरा, दो दुनी चार बंजे बीश, ये वाली जीरो और इसके, दो जीरो यानि सो और गुना करेंगे, ये आगे हमारा, बीश अजार, ओप्शन, बी इस राइट आंसर, ये रहा, बहुत आसान और सिंपल, देख लो, किलियर हैं, अब आगे बढ़ते हैं, कोशन नमबर सोला, सुमित दो वर्स के लिए, दो बेंकों में से पर्तेक में, पाच्चास अजार रुपे का निवेश करता है, पहले में पाच्चास, दूसरे में भी पाच्चास, किलियर हैं, पहला बेंक, ग्यारा पर्सेंट वार्सिक सादान व्याज दर पर देता है, एक सालगा ग्यारा पर्सेंट है, दो सालगा ग्यारा दुनी बाईस, किलियर, और दूसरा बेंक, 10% वार्षिक चगरवध्य व्याज चगरवध्य व्याज पर 2 वर्ष में कितना व्याज और जित करता है 10% की दर्ष से 2 वर्ष का चगरवध्य व्याज हो जाएगा 21% किलियर? अब देखो इनका कुल व्याज भूज रहा है पलस कर लेंगे % से 2-0 परसेंट से दो जीरो 22 पंज़े 110 और दो जीरो ये पलास दो जीरो ये 21 पंज़े 105 लिजे ने जोड लिजे आंसर आ जाएगा देखो लाश्ट की दो जीरो तो ये लिख दी मैंने पांच और 0 पांच 10 और 11 इक्किस 21,500 21,500 हमारे कोश्चन का आंसर बनता है option D देखे कोश्चन नबर 17 बहुत ही जवरदस्थ और बेस्ट सोलिशन में आपको कोश्चन का सोलिशन मिलेगा और equal to equal format में मिलेगा इस concept से ही देखे दोनों कोश्चनों का सोलिशन ऐसे ही आप जैसे ब्याज से ब्याज काटेंगे तो इधर मूल दन रास ही आएगे आप उसने कहा है इधर कि जब ब्याज की दर 4% वारसी को तो समान दन्राशी जो दन्राशी होगी उसी पर दो वर्स का चक्रवद्दी ब्याज गयाद करे आप इधर लिखेंगे दो वर्स का सिया ही ब्याज दर हम लिखेंगे 4% की दर से बहुत अच्छी टेक्निक मैंने बनाई हुई है आपके सामने 4 गवर्द 16 दो अंग छोड़ दर दर समलो परसेंट का चिन और 4 दुनी 8.16 यह होगी हमारी चक्रवद्दी ब्याज की दर जब 4% हो समय दो वर्स यह सक्सिजम मैदर से भी देख लिजिए इसकी दर बनाना C.I. की दर 4 पलस 4 पलस दोनों की गुणा 4 चोग 16 100 से बाग परसेंट का चिन 4 4 8 0.16 यह वाली यह मैंने बनाई यहाँ पर तो हमें क्या करना है अब हमें C.I. निकालना है इदर यह निकालेंगे C.I. देखिए इक्वल टो इक्वल फॉर्मेट हो गया परसेंट से मैंने यह परसेंट अटाया 2 दसमलों से 2 0 और 8 तीए नहीं सोरी यह है 816 है न 8 से काटेंगे 8 तीए 24 8 तीए 8 0 8 दुनीश सोरा क्लियर अब 3 से मैने से 15 बार काटा C.I. आ जाएगा देखिए 15 दुनीश और 15 एकम 15 लेजिया आगया 1530 option B is right answer यह दा equal to equal format है देखिए इस वाले question में भी equal to equal format लगेगा एक निश्चित मूल दन पर 8 बार सी दर से 3 वर्स में सादान भी आजा 8 की 24% हो गया यह 24% सादान भी आजाएगे और इसके बराबर है 1200 रुपिया clear है इकवल to equal अब का है दो वर्स में 10% की वार्सिक दर पर मूल दन रासी जब इदर से इतर काटेंगे वह दुग नहीं हो जाती है यह रा एक साल की 10% है दूर साल की 21% हो जाएगी ब्याज दर तो CI निकालना मुझे CI कितना होगा चलिए देखे हो गया ना equal to equally percent से मेंने percent 24,5,120 50 बार काटा यह अब देखे 21,5,105 21,5,0 गुणा दो 0,2,5,10 दो इकम दो 2100 रुपे देखे 2100 हमारे question का answer आगया option B is right